Good morning students. Students, today we will read chapter 8 of Hindi literature book दिल्ली आना। सबसे पहले एड्रेस लिखा हुआ है तीन सौ पचास आर के पुरम, नई दिल्ली। फिर डेट है आठ जून दो हज़ार अट्ठारह। फिर जिसको लेटर लिखा गया उसका नाम है प्यारी सखी पीहू। नमस्ते। चाचा जी की शादी धूमधाम से हो गई। हम सब बारात में गए थे। हम बाजे की धुन पर जी भरकर नाचे। चाचा जी के दोस्तों ने भी ढोल की थाप पर जमकर भांगड़ा किया। हमने खूब मिठाई खाई। दुल्हन चाची इतनी सुंदर लग रही थीं जैसे कोई परी हो। सच कहूँ, बड़ा मज़ा आया। अगर आप भी यहाँ होती तो इस अवसर पर मज़ा दुगना हो जाता। ये एक पत्र है जो श्वेता अपनी फ्रेंड पीहू को लिख रही है और उसमें वो बताएगी कि चाचा की शादी में जब वो गई थी तो उसने क्या-क्या किया और उसके बारे और दिल्ली के बारे में बताएगी कि दिल्ली शहर कैसा है। ठीक है, तो श्वेता ने पीहू को बताया कि चाचा जी की शादी बड़े अच्छे से हो गई, धूमधाम से हो गई, सब बारात गए थे और सबने डांस किया। ठीक है, भांगड़ा मतलब होता है पंजाबी डांस। सबने जमकर पंजाबी डांस किया और हमने खूब मिठाई खाई, सब कुछ खाया। दुल्हन चाची जो थी, जो दुल्हन थी, वो बहुत सुंदर लग रही थी जैसे कोई परी हो। और अगर पीहू, श्वेता कहती अगर पीहू आप यहाँ होती तो मज़ा और भी बढ़ जाता। ठीक है, आप शादी में नहीं आई, मैं समझती हूँ शायद कोई ज़रूरी काम होगा। खैर कोई बात नहीं, मेरी इच्छा है कि तुम्हारे, तुम दशहरे की छुट्टियों में दिल्ली आओ। हम सब मिलकर दिल्ली घूमेंगे। दिल्ली इतनी सुंदर है कि आप बस उसे देख, देखेंगी तो कहेंगी वाकई दिल्ली उससे भी अधिक सुंदर है जैसा हमने सुना था। पत्र में ही आपका दिल्ली से थोड़ा-थोड़ा परिचय करवा रही हूँ। श्वेता कहती है आप शादी में नहीं आई, नहीं आ, आ पाई तो कोई ज़रूरी काम होगा इसलिए नहीं आ पाई, खैर कोई बात नहीं, लेकिन जो दशहरे की छुट्टियां होती हैं उसमें दिल्ली घूमने ज़रूर आना। दिल्ली बहुत सुंदर है। और श्वेता कहती है कि मैं दिल्ली के बारे में इस पत्र में थोड़ा-थोड़ा आपको परिचय दूंगी। ठीक है, दिल्ली के बारे में थोड़ा-थोड़ा बताएगी कि दिल्ली कैसी है। ओके, दिल्ली भारत की राजधानी है। इसे दो या दो भागों में बटी है, नई दिल्ली और पुरानी दिल्ली। दिल्ली कहाँ की राजधानी है? दिल्ली भारत की राजधानी है और यह टू पार्ट में मतलब बटी हुई है। पहली तो है एक नई दिल्ली और दूसरी पुरानी दिल्ली। ठीक है, पुरानी दिल्ली में जामा मस्जिद है, लाल किला और चांदनी चौक बाजार प्रमुख दर्शनीय स्थल हैं। पुरानी दिल्ली के प्रमुख दर्शनीय स्थल मतलब जो घूमने लायक, जो देखने लायक चीज़ें हैं, वो जामा मस्जिद है, लाल किला है, चांदनी चौक बाजार है। ठीक है, नई दिल्ली का सबसे प्रसिद्ध बाजार है कनाट प्लेस। यह बाजार गोलाई में बना हुआ है। और नई दिल्ली का सबसे प्रसिद्ध स्थान मतलब घूमने वाला स्थान है, वो है कनाट प्लेस। कनाट प्लेस एक ऐसी बाजार है जो गोलाई में बनी हुई है। ठीक है, नई दिल्ली में ही संसद भवन और राष्ट्रपति भवन है। राष्ट्रपति भवन में यहाँ का प्रसिद्ध मुगल गार्डन है, जिसमें बहुत सुंदर गुलाब के फूल देखने को मिलते हैं। यह गार्डन प्रतिवर्ष बसंत ऋतु में जनता के देखने के लिए खोला जाता है। नई दिल्ली में और क्या है? नई दिल्ली में संसद भवन और राष्ट्रपति भवन है। राष्ट्रपति भवन में प्रसिद्ध एक गार्डन है जिसका नाम है मुगल गार्डन, जिसमें बहुत सुंदर गुलाब के फूल लगे हुए हैं और यह हर वर्ष, प्रत्येक वर्ष बसंत ऋतु में जनता के मतलब सबको देखने के लिए ये खोल दिया जा, जाता है, मतलब यहाँ पे सार कोई भी देखने आ सकता है। राजघाट, इंडिया गेट, कुतुब मीनार, जंतर मंतर और चिड़ियाघर का नाम तो आपने सुना ही होगा, ये सभी दिल्ली में हैं। जितने भी ये नेम है, राजघाट, इंडिया गेट, कुतुब मीनार, जंतर मंतर और चिड़ियाघर, ये सब कहाँ हैं? ये सब दिल्ली में हैं। दिल्ली में प्रगति मैदान नामक एक विशाल मैदान भी है, जहाँ सांस्कृतिक, व्यापारिक व कलात्मक मेलों का आयोजन होता है। और दिल्ली में ही एक मैदान है जिसका नाम है प्रगति मैदान, जिसमें सांस्कृतिक, व्यापारिक और कलात्मक मेलों का आयोजन होता है। दिल्ली में अलग अलग धर्मों के मानने वाले लोग आपस में भाई भाई की तरह रहते हैं। यहाँ कालका मंदिर, अक्षरधाम मंदिर, जामा मस्जिद, gurdwara, Bangla Sahib, Sacred Heart Cathedral Church, Baha'i Kamal मंदिर, जिसमें विभिन्न धर्मों के प्रार्थना स्थल हैं। इस प्रकार दिल्ली सर्वधर्म सद्भाव का उत्कृष्ट उत्कृष्ट उदाहरण है। दिल्ली में हर तरीके के धर्म के मानने वाले लोग रहते हैं और सभी मिलकर रहते हैं, सभी भाई भाई की तरह रहते हैं। और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देखने वाली हैं, जैसे कालका मंदिर, अक्षरधाम, जामा मस्जिद, गुरुद्वारा है, ठीक है, सेक्रेड हार्ट कैथेड्रल चर्च है, कमल मंदिर है, जिसमें विभिन्न प्रकार के धर्मों के स्थल हैं, कई सारे धर्मों के स्थल बने हुए हैं उस मंदिर उस मंदिर में, ठीक है। और दिल्ली जो है वो दूसरों के प्रति अच्छे भाव रखने का एक अच्छा उदाहरण है।
यहाँ लाल किला मैदान में दशहरे का बड़ा भव्य आयोजन होता है। मैं तुम्हारे आने का इंतज़ार करूँगी। नन्हे रवि को मेरा प्यार देना तथा चाचा जी और चाची जी को चरण स्पर्श कहना तुम्हारी सहेली श्वेता। ठीक है, यहाँ पे लाल किला मैदान में दशहरे का बहुत बड़ा मेला लगता है और मैं तुम्हारे आने का, जब तुम दिल्ली आओगी मैं उसका इंतज़ार करूँगी। और नन्हे रवि को, मतलब पीहू का छोटा भाई है, उसके लिए श्वेता प्रेम भेजती है और चाचा जी को और चाची जी को चरण स्पर्श करती है और लास्ट में लिखती है तुम्हारी सहेली श्वेता।